हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है सभी के। आप सभी का स्वागत है यार एक और वीडियो में आयनिक इक्विलिब्रियम का। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं और टॉपिक का नाम है बफर सॉल्यूशन। देखिए यार, बहुत सारे बच्चों को ये टॉपिक डिफ़िकल्ट लगता है, लेकिन यार मेरे हिसाब से काफ़ी आसान टॉपिक है और जहाँ पे डिफ़िकल्टी आती है हम लोग उधर ही टारगेट करेंगे। आपको बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से पूरा का पूरा बफर सॉल्यूशन ना इस पर्टिकुलर वीडियो में समझ आ जाएगा। ठीक है, तो चलो यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यही समझते हैं कि यार बफर सॉल्यूशन होता क्या है। बफर सॉल्यूशन होता क्या है? A solution whose pH does not change on addition of a small amount of acid or base or a dilution is known as is known as buffer solution, है ना। देखो यार, ऐसा सॉल्यूशन, ऐसा सॉल्यूशन जिसकी पीएच चेंज नहीं होती है जब आप थोड़ा सा एसिड डालते हो, थोड़ा सा बेस डालते हो या फिर आप उस सॉल्यूशन को डाइल्यूट करते हो, तो ये इस सॉल्यूशन की पीएच चेंज नहीं होती है। मतलब यार ये ऐसा सॉल्यूशन है which resist the change in pH. मतलब यार देखो, आप लोग पीएच चेंज कैसे कर सकते हो? आप लोग पीएच चेंज कर सकते हो एसिड डाल के, आप लोग पीएच चेंज कर सकते हो बेस डाल के, या फिर आप पीएच चेंज कर सकते हो डाइल्यूशन के साथ। तो बफर सॉल्यूशन ऐसे सॉल्यूशन होते हैं which resist the change in pH. आप यार एसिड डालोगे तो भी पीएच चेंज नहीं करेंगे, आप बेस डालोगे तो भी पीएच चेंज नहीं करेंगे, आप डाइल्यूशन करोगे तो भी पीएच चेंज नहीं होएगी। अच्छा, एक बात यार यहाँ पे समझने वाली है कि on addition of small amount of acid या फिर बेस, जो आप एसिड या फिर बेस डाल रहे हो, आपको क्या करनी है, पीएच चेंज करनी है। बफर सॉल्यूशन क्या बोल रहा है, हम पीएच चेंज नहीं होने देंगे। लेकिन कब तक नहीं होने देंगे? जब आप थोड़ा अमाउंट डालोगे एसिड या फिर बेस का। अगर आपने यार बहुत ज्यादा अमाउंट डाल दिया एसिड या फिर बेस का तो तो पीएच चेंज होएगी, तो तो पीएच चेंज होएगी। लेकिन अगर आप थोड़ा अमाउंट डालोगे एसिड या फिर बेस का, तो बफर सॉल्यूशन बोलेगा कि नहीं यार, हम पीएच चेंज नहीं होने देंगे। तो buffer solutions are those solutions which resist the change in pH. ठीक है, अच्छा अब ऐसे ही होता है यार buffer range. Buffer range, buffer range क्या होती है? Range of buffer over which it is active. जैसे यार मैंने बोला ना कि थोड़ा सा ही आप एसिड डालोगे, थोड़ा सा ही आप बेस डालोगे, तो वो बेसिकली क्या है, बफर रेंज है कि यार इतने एसिड या फिर इतने बेस तक ही ये बफर वैलिड है। उसके बाद यार अगर आपने बहुत ज्यादा अमाउंट डाल दिया एसिड का या फिर बहुत ज्यादा अमाउंट डाल दिया बेस का, तो फिर पीएच चेंज हो जाएगी। लेकिन for on addition of small amount of acid या फिर on addition of small amount of base और डाइल्यूशन, बफर सॉल्यूशन क्या करेगा, रेजिस्ट करेगा चेंज इन पीएच को। ठीक है, इस रेजिस्टेंस को वो क्या कर रहा है, बफर सॉल्यूशन क्या कर रहा है, रेजिस्ट कर रहा है टू चेंज इन पीएच। इस रेजिस्टेंस को ही क्या बोला जाता है, उसका बफर एक्शन।
जो रेजिस्ट कर रहा है ना आपका बफर सॉल्यूशन, उस पीएच चेंज को, उस रेजिस्टेंस को ही क्या बोला जाता है, बफर एक्शन। देखो उसके डेफिनेशन क्या है, action of a buffer solution on addition of small amount of acid और base by which it resist the change in pH. जो बफर सॉल्यूशन का काम क्या है, to resist the change in pH of its solution, है ना। एसिड या बेस डालोगे तो वो रेजिस्ट करेगा चेंज इन पीएच, इसी एक्शन को क्या बोला जाता है उसका बफर एक्शन। ठीक है, अब देखो यार कितने तरीके के आपके बफर हो सकते हैं। पहला होता है यार आपका सिंपल बफर। सारे यार बफर कवर करेंगे इस चैप्टर में, क्वेश्चंस भी लेके आया हूं वो भी देखेंगे यार, आराम से वीडियो आप लोग समझो इसे, है ना। देखो टाइप्स ऑफ बफर सॉल्यूशन में सबसे पहले क्या है, सिंपल बफर। सिंपल बफर मतलब एक कंपोनेंट, सिंपल बफर मतलब सिर्फ और सिर्फ एक कंपोनेंट रहेगा, सिर्फ एक कंपोनेंट रहेगा। सिंपल बफर क्या होते हैं, सिंपल बफर होते हैं, इनका एग्जाम्पल होता है salt of, salt of weak acid and weak base. ऐसा सॉल्ट जो एक वीक एसिड और वीक बेस से बना हुआ है, वो कैसे काम करेगा, बफर की तरह। वो सिंपल बफर की तरह काम करेगा। कैसे, जैसे मैं यार वीक एसिड ले लेता हूं, सपोज करो C S three C O H, weak acid है बिल्कुल, वीक बेस ले लेता हूं एन एच फोर ओ एच, ठीक है। तो यार इसका जो सॉल्ट होएगा वो क्या होएगा आपका, C H three C O O N H four, C H three C O O N H four होएगा आपका अमोनियम एसीटेट। तो ये जो आपका सॉल्ट है, ये जो आपका सॉल्ट है किस किस से बना है, salt of weak acid and weak base. अब ये कैसे काम करेगा, बफर की तरह काम करेगा। ये कैसे काम करेगा, बफर की तरह। कैसे करेगा, बफर एक्शन दिखाओ यार इसका, कि आप, मैंने ये बोल दिया अभी आप लोगों को कि जो सॉल्ट है किसका, वीक एसिड का एंड वीक बेस का, ये कैसे काम करेगा, एक बफर सॉल्यूशन की तरह काम करेगा। लेकिन अब आपका ये सवाल होना चाहिए कि कैसे काम करेगा। बफर सॉल्यूशन क्या होता है कि यार अगर इसको हम एसिड डालेंगे तो भी ये पीएच चेंज नहीं होगा और बेस डालेंगे तो भी ये पीएच चेंज नहीं करेगा, ठीक है। तो देखो यार इसका बफर एक्शन कैसे होता है, इसका बफर एक्शन देखिए। जैसे आपके पास ये सॉल्ट है C S three C O O N H four salt है, ये जब टूटेगा इक्विलिब्रियम तो स्टैब्लिश नहीं होगा, सॉल्ट है, salt are strong electrolytes, hundred percent ionized, तो ये कैसे टूट जाएगा, C S three C O minus और एन एच फोर प्लस में ऐसे टूटेगा। अब मैं यार आपको इसका दिखाना चाह रहा हूं बफर एक्शन। बफर एक्शन मतलब किस तरीके से ये, किस तरीके से ये रेजिस्ट करता है चेंज इन इट्स पीएच, क्या तरीका यूज करता है। देखो यार आप पीएच दो मेजरली दो तरीकों से चेंज कर सकते हो, क्या क्या, या तो यार एसिड डाल दो तो पीएच चेंज हो जाएगी ऑब्वियसली, या बेस डाल दो तो पीएच चेंज हो जाएगी। सपोज करो यार आपने इस सॉल्यूशन में, किसका solution, C S three C O O N H four के सॉल्यूशन में आपने एसिड डाला, क्या डाला, एसिड डाला। एसिड डाला मतलब क्या डाला होगा, एच प्लस आयन डाला होगा।
एसिड का मतलब आपने क्या डाला, H प्लस आयन डाला होगा ऑब्वियसली। अच्छा, जैसे ही यार आपने H प्लस आयन डाला तो देखो यार यहाँ पे C S three C O minus है और एन एच फोर प्लस है, तो मुझे ये बताओ H प्लस किसके साथ रिएक्ट करेगा? इस पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज, तो ऑब्वियसली किसको ढूंढ रहा है, नेगेटिव चार्ज वाले को, तो ये C S three C O minus के साथ रिएक्ट करेगा। तो कैसे रिएक्ट होएगा, C S three C O O minus plus H plus, ये क्या बना देगा आपका, ये क्या बना देगा, C S three C O O H. तो देखो यार आपका उद्देश्य, आपका मोटिव क्या था एसिड डालने का, आपका मोटिव क्या था कि यार आप चाहते थे पीएच चेंज हो जाए, तभी तो आपने एसिड डाला था। लेकिन जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में प्रेजेंट था C S three C O O minus, वो इस H प्लस को जो आपने डाला था कि यार चलो यार इस H प्लस डालेंगे और पीएच चेंज करेंगे, ये इसको कंज्यूम कर गया, ये इसको खा गया। C H three C O O minus H plus को कंज्यूम कर गया, खा गया यार, और किसमें कन्वर्ट हो गया, ये एक वीक एसिड में कन्वर्ट हो गया। अब बताओ यार जो वीक एसिड है उसका डिसोसिएशन क्या रहता है, बहुत कम रहता है, तो ये तो डिसोसिएट नहीं होगा ना, तो आपका H प्लस कंज्यूम हो गया, कौन खा गया इसे, C S three C O minus. तो यार आपको क्या लगा था, आपको लगा था कि यार चलो यार एसिड डालेंगे उसकी पीएच को चेंज करेंगे, लेकिन बफर सॉल्यूशन क्या बोल रहा है, जो भी आप एसिड डालोगे, जो भी आप H प्लस डालोगे उसे हम खा जाएंगे, उसे हम पीएच चेंज होने को नहीं देंगे, पीएच चेंज ही नहीं होने देंगे। तो कौन खा गया इसको, C S three C O minus खा गया। बोला आपने बोला अच्छा ठीक है, अच्छा अब हम जो पीएच चेंज करेंगे वो बेस डाल के करेंगे, बेस डाल के करेंगे। तो जैसे आपने सपोज करो अब, अब सेकंड में क्या डाला, चलो बेस डाला, देखो अब बेस डालोगे तो क्या एक्शन हो रहा है, बेस डाला तो मतलब बेसिकली क्या डाला, एन ओ एच माइनस डाला। तो अब क्या होगा, अब आपके पास एन एच फोर प्लस है ना, ये पॉजिटिव चार्ज, ओ एच माइनस पे नेगेटिव चार्ज, अब क्या रिएक्शन होएगी आपकी, एन एच फोर प्लस और ओ एच माइनस ये कंज्यूम करके क्या बना लेंगे, एन एच फोर ओ एच। ठीक है, तो यार अब, अब जैसे आपने जो ये बेस डाला था, आपने जो ये बेस डाला, जो ये ओ एच माइनस डाला, ये क्या सोच के डाला कि भैया हमें पीएच चेंज करनी है, लेकिन बफर सॉल्यूशन बोल रहा है हम पीएच चेंज नहीं होने देंगे, हमारे पास कौन बैठा है, N H four plus, N H four plus खा जाएगा ओ एच माइनस को और क्या बना लेगा, एन एच फोर ओ एच। अब देखो यार ये एन एच फोर ओ एच क्या है, अगेन एक वीक बेस है। तो देखो राइट साइड में क्या बन रहा है, या तो यार वीक बेस बन रहा है या फिर वीक एसिड बन रहा है। ये जरूरी है, बहुत जरूरी है। क्यों? क्योंकि यार अगर वीक एसिड और वीक बेस बन रहा है तो वो क्या होते हैं, बहुत कम डिसोसिएट करते हैं, बहुत कम डिसोसिएट करते हैं, तो वो बेसिकली वापस टूट के पीछे नहीं जाएंगे। H प्लस को बेसिकली क्या कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं, ओ एच माइनस को बेसिकली क्या कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं।
समझ, समझ आ रही है बात आपको, है ना? तो आपने जो H प्लस और OH माइनस डाला था ये सोच के कि यार आज हम पीएच चेंज करेंगे, तो जो अंदर आयंस थे बफर सॉल्यूशन के C S three C O minus और एन एच फोर प्लस, ये बोल रहे हैं हम चेंज नहीं होने देंगे। अगर आप H प्लस डालोगे तो हम H प्लस को खा जाएंगे, आपने OH माइनस डाला तो हम OH माइनस को खा गए, तो कंज्यूम नहीं होने दिया। आ रही बात समझ में? आपका मन था कि यार H प्लस और OH माइनस डाल के पीएच चेंज करेंगे, लेकिन वो उसको कंज्यूम कर ले रहा है, तो पीएच चेंज नहीं होने दे रहा है। इसी, इसी एक्शन को बोला जाता है बफर एक्शन, कि यार बफर काम तो कर रहा है ये बफर की तरह, पर उसका एक्शन क्या है, तो वो H प्लस और OH माइनस को कंज्यूम कैसे कर रहा है, तो मैंने समझा दिया आपको कैसे कंज्यूम कर रहा है। आगे बात समझ में। ऐसे ही देखो यार आपका दूसरे टाइप के बफर कौन से होते हैं, मिक्स्ड बफर। मिक्स्ड बफर नाम से ही समझ में आ रहा है कितने कंपोनेंट, दो कंपोनेंट। कितने कंपोनेंट, दो कंपोनेंट, ठीक है। अब मिक्स्ड बफर दो तरीके के होते हैं, एसिडिक बफर और बेसिक बफर। एसिडिक बफर बहुत ढंग से समझ जाओ, बेसिक बफर अपने आप आ जाएगा आपको। एसिडिक बफर पे कमांड कर लीजिए, बेसिक बफर अपने आप आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चंस में लेके आऊं, क्वेश्चंस खूब सारे करेंगे, ठीक है। तो मिक्स्ड बफर में क्या होते हैं, दो कंपोनेंट होते हैं। मिक्स्ड बफर दो तरीके के होते हैं, एसिडिक बफर और बेसिक बफर। हम क्या स्टार्ट कर रहे हैं अभी, एसिडिक बफर। तो देखो पहली बात तो यार एसिडिक बफर होता क्या है, सॉल्यूशन। एसिडिक बफर क्या होता है, solution containing, solution containing weak acid, solution containing weak acid and its salt, and its salt with strong base. क्या होता है यार आपका, अम, acidic buffer, solution containing weak acid and its salt with strong base, and its salt with strong base. बोले तो, बोले तो जैसे मैं आप लोगों को बताता हूं ना, देखिए जैसे वीक एसिड, वीक एसिड ले लो यार, कौन, कौन सा, C H three C O H ले लो, वीक एसिड ले लिया मैंने C H three C O O H. अब इसी एसिड का सॉल्ट लेना है आपको विद स्ट्रॉन्ग बेस, तो स्ट्रॉन्ग बेस मैंने सपोज करो एन ए ओ एच ले लिया, तो उसका सॉल्ट क्या हो जाएगा, C H three C O O N A, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब ये कैसे काम करेगा, एक एसिडिक बफर की तरह काम करेगा। एसिडिक बफर क्या होता है, वीक एसिड, तो C H three C O H ले लिया, एंड इसी का salt with strong base, strong base कौन है, एन ए ओ एच, तो देखो ये रहा सॉल्ट एन ए ओ एच के साथ। सही, अभी कैसे काम करेगा वो मैं बता रहा हूं, पहले आप एग्जाम्पल दी, एग्जाम्पल लीजिए। जैसे मैंने सपोज करो आपका फॉर्मिक एसिड लिया, HCOH, ये क्या है, वीक एसिड है, प्लस HCOONA, ये क्या है, उसका सॉल्ट, फॉर्मिक एसिड का सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस। तो ये भी काम कैसे करेगा मेरे शेरो, एसिडिक बफर की तरह। कैसे काम करेगा, एसिडिक बफर की तरह। ऐसे ही जैसे मैं ले लूं, जैसे मैं वीक एसिड ले लिया, सपोज करो H2S, ये क्या है, H2S भी क्या होता है, एक तरीके का वीक एसिड है। क्या ये वीक एसिड है, ठीक है। इसका अगर मैं सॉल्ट लूं एक स्ट्रॉन्ग बेस, स्ट्रॉन्ग बेस में अगेन मान लेता हूं क्या, NaOH, क्या मान लेता हूं, सपोज करो NaOH। चलो इसको मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में करके दिखाता हूं। जैसे आपका कौन है, नेक्स्ट एग्जांपल मैं जैसे ले रहा हूं H2S का, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, S इधर H इधर H। तो बेसिकली इसमें कितने हाइड्रोजन है जो निकल सकते हैं एज H प्लस, ये दो हाइड्रोजन है, और जो H प्लस की तरह निकल सकते हैं हाइड्रोजन उन्हें हम बोलते हैं एसिडिक हाइड्रोजन। तो कितने हाइड्रोजन है यहाँ पे, दो एसिडिक हाइड्रोजन है, मतलब दो ऐसे हाइड्रोजन हैं जो H प्लस की तरह निकल सकते हैं, ठीक है। अब देखो यार, ये जैसे H2S है, ये वीक एसिड हो गया, प्लस इसी का ही अगर मैं सॉल्ट लूं with a strong base, strong base में क्या लेके चलता हूं, NaOH लेके चल रहा हूं, एक H प्लस जाएगा तो एक Na उसके साथ जुड़ जाएगा, तो ये क्या बनेगा, NaHS। ये भी क्या है, एक बफर, एसिडिक बफर है। कौन सा ये, एसिडिक बफर। क्यों? क्योंकि ये क्या है, एक वीक एसिड है, और ये क्या है, उसका सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस, उसका सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस। अब देखो यार, अब बहुत ध्यान से देखो, यहां पे ये NaHS है ना, तो ये वाला जो H है ये भी तो निकल सकता है। देखो यार, H2S में दो एसिडिक हाइड्रोजन है, दो हाइड्रोजन एज H प्लस निकल सकते हैं, ठीक है। तो एक निकला तो एक Na आ गया उसकी जगह, ठीक है, एक Na आ गया। अभी एक और भी तो बचा हुआ है ये वाला, तो एक और एसिडिक बफर बना सकता है। कैसे, NaHS ले लो और आप एक और जब हाइड्रोजन निकलेगा तो क्या आ जाएगा, Na2S आ जाएगा। ये मतलब बेसिकली बोलने का मतलब ये है, ये भी आपका क्या है, एसिडिक बफर ही है, ये भी आपका क्या है, एसिडिक बफर ही है। तो यार जितने आपके एसिडिक हाइड्रोजन रहेंगे उतने ही आपके एसिडिक बफर बनेंगे। कितने एसिडिक हाइड्रोजन थे, दो। कितने एसिडिक बफर बने, दो। कैसे बनते हैं यार, एक हाइड्रोजन निकालना, एक उसकी जगह Na जोड़ देना, Na या फिर जो भी KOH है तो पोटेशियम जोड़ोगे, जो भी बेस लोगे उसका कटायन जोड़ दोगे। आ रही है बात समझ में? जैसे ऐसे होता है यार आपका H3PO4, तो इसका स्ट्रक्चर रहता है P double bond O, OH, OH and OH। तो ये जो तीनों के तीनों आपको हाइड्रोजन दिख रहे हैं, किसके साथ जुड़े हुए हैं, ऑक्सीजन के साथ। यहां पे कितने एसिडिक हाइड्रोजन है, तीन एसिडिक हाइड्रोजन है। तो यहां पे कितने बफर बनेंगे आपके, तीन एसिडिक बफर बनेंगे। कितने बफर बनेंगे, तीन एसिडिक बफर बनेंगे। आ रही है बात समझ में, क्लियर है? बहुत बढ़िया।
अब यार इसका बफर एक्शन देखें, जैसे हम लोगों ने जैसे हम लोगों ने इसका बफर एक्शन देखा था कि यार ये जो हम H प्लस डाल रहे थे और OH माइनस आयन डाल रहे थे तो उसको कैसे कंज्यूम कर रहा था, तो ये इसका क्या था, बफर एक्शन। तो ऐसे ही अब देखो इसका बफर एक्शन कैसे रहेगा। जैसे मैं सिंपल बफर ले लेता हूँ, सिंपल बफर ले लिया जैसे मैंने, सिंपल बफर मतलब एग्जाम्पल सिंपल ले रहे हैं ना, पढ़ तो कौन सा रहे हैं, मिक्सड ही रहे हैं ना। चलो देखो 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 यहाँ पे मैंने यार ये बफर ले लिया C H three C O O H है ना, वीक एसिड, एंड इसी का सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस, ये बफर बनेगा, एसिडिक बफर बनेगा, करेक्ट। ये टूटेगा तो कैसे टूटेगा, C H three C O O minus and H plus की तरह, करेक्ट। और ये टूटेगा, सॉल्ट है तो इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश नहीं होगा, C H three C O O minus plus N A plus, correct है, करेक्ट है। इनको मैंने डब्बे में ले लिया, इनको मैंने डब्बे में ले लिया। मेरे को मेरे को आपको क्या पढ़ाना है, बफर एक्शन। मतलब अगर यार आपने एसिड डाला, मतलब H plus डाला तो वो कैसे कंज्यूम कर रहा है, आपने बेस डाला तो वो कैसे कंज्यूम कर रहा है, ये चीज देखनी है। सपोज करो आपने इसमें डाला एसिड, क्या डाला, एसिड, मतलब आपने क्या डाला, H प्लस डाला। आपका मूड क्या है कि यार पीएच चेंज करेंगे एसिड डाल के, है ना, लेकिन बफर क्या बोल रहा है, हम पीएच चेंज नहीं होने देंगे। तो यार जैसे ही आपने H प्लस डाला तो यहाँ पे देखो ये नेगेटिव चार्ज लेके बैठा है, ये नेगेटिव चार्ज लेके बैठा है, तो ये क्या बोल रहा है, जो आपने H प्लस डाला है उसको हम कंज्यूम कर लेंगे और किस में कन्वर्ट कर लेंगे, C H three C O O H में। तो ये जो H प्लस आपने डाला था ये इसे खा गया, ये इसे खा गया और एक वीक एसिड में कन्वर्ट कर दिया इसने, जिसका डिसोसिएशन क्या रहता है, बहुत कम रहता है। तो जो आपने H प्लस डाला था ये सोच के कि यार हाँ यार पीएच चेंज करेंगे, लेकिन ये बोल रहा है हम पीएच चेंज नहीं होने देंगे, खा जाएंगे हम आपके H प्लस को। अरे बात समझ में। अब आपने क्या करा, अब आपका मूड क्या हुआ, चलो यार बेस बेस डाल के भी तो पीएच चेंज हो जाती है, चलो यार बेस डाल के देख लेते हैं। आपने बेस डाला, बेस डाला तो बेसिकली क्या डाला, OH माइनस डाला। बेस डाला तो बेसिकली क्या डाला आपने, OH माइनस डाला। तो अब देखो यार OH माइनस को कंज्यूम करने के लिए दो कटायंस बैठे हैं, कौन कौन से, एक यार H प्लस है, एक Na प्लस है। वीडियो पॉज करो और खुद सोचो कि कौन कंज्यूम करेगा, कौन कंज्यूम करेगा OH माइनस को, H प्लस करेगा या Na प्लस करेगा। हमारे लिए फायदेमंद कौन सा है, हमारे लिए फायदेमंद कौन सा है। देखो मैं दोनों दोनों दिखाऊंगा आपको रिएक्शन। अगर यार आपका H प्लस ने कंज्यूम करा OH माइनस को, तो ये क्या बना लेगा, ये क्या बना लेगा, वाटर बना लेगा, H2O बना लेगा, बहुत सही है।
दूसरी तरफ क्या हो सकता है, Na प्लस कंज्यूम कर सकता है OH माइनस को, तो ये क्या बना लेगा आपका, NaOH बना लेगा। सही है। अब मेरे शेरों, मैं बोल रहा हूं कि ये सेकंड रिएक्शन नहीं होगी, सेकंड रिएक्शन नहीं होगी। कौन कंज्यूम करेगा, एक H प्लस, H प्लस आपका कंज्यूम करेगा OH माइनस को। क्यों? क्योंकि देखो यार, अगर Na प्लस, अगर Na प्लस कंज्यूम कर रहा है ना, तो ये क्या बना रहा है, NaOH। NaOH क्या है, एक आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, तो स्ट्रॉन्ग बेस है तो मतलब 100% आयनाइज्ड है, तो यार ये वापस टूट जाएगा आपका Na प्लस और OH माइनस में। तो यार OH माइनस तो कंज्यूम ही नहीं हुआ ना। हमारा पर्पस क्या था, बफर का पर्पस क्या है, पीएच चेंज नहीं होने देंगे। तो यार जो आप OH माइनस आयन डाल रहे हो उसे वो कंज्यूम कर ले, उसे वो खा जाए। तो Na प्लस तो बोल रहा है यार अगर हम OH माइनस के साथ कंबाइन करेंगे तो एक स्ट्रॉन्ग बेस बना लेंगे, स्ट्रॉन्ग बेस तो यार वापस 100% टूट जाता है, वापस Na प्लस और OH माइनस में आ गया, तो ये देखो ना यार वापस OH माइनस जनरेट हो गया। लेकिन जब H प्लस खा रहा है OH माइनस को, तो ये क्या बना दे रहा है, H2O। H2O क्या है, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है। अब ये थोड़ी ना टूटेगा वापस, ये थोड़ी ना टूटेगा वापस OH माइनस देने या H प्लस देने, नहीं। स्ट्रॉन्ग एसिड या फिर स्ट्रॉन्ग बेस होते हैं जो 100% टूट जाते हैं। तो ये जो NaOH बन रहा था वापस वो Na प्लस और OH माइनस में टूट के OH माइनस वापस दे देता, तो ये तो हमें नहीं चाहिए, हमें तो OH माइनस को खाना है। तो कौन खाएगा आपका, H प्लस खाएगा। इन शॉर्ट कंजम्पशन ऐसा होना चाहिए कि प्रोडक्ट एक वीक इलेक्ट्रोलाइट बने, तभी तो यार वो टूटेगा नहीं, स्ट्रॉन्ग बनेगा तो 100% टूट जाएगा। जैसे देखो H2O बना, ये क्या है, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है। जैसे देखो CH3COOH बना, ये क्या है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है। तो कंजम्पशन इस तरीके का होना चाहिए कि यार जो प्रोडक्ट बन रहा है वो एक वीक इलेक्ट्रोलाइट बने, स्ट्रॉन्ग नहीं, क्योंकि स्ट्रॉन्ग पर्पस फुल नहीं कर रहा है। जैसे NaOH था, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट बना, तो यार वो तो वापस टूट गया, तो जो आपका OH माइनस था उसने वापस दे दिया यार, तो मजा नहीं आया ना। क्लियर है? तो देखो ये ऐसे ये होता है इसका बफर एक्शन, बफर की तरह काम कर रहा है, ये बफर की तरह काम कर रहा है, ये होता है इसका बफर एक्शन। अब देखो यार इसमें क्या दिक्कत आती है बच्चों को, है ना। देखो <laughs> बफर जो टॉपिक है आसान टॉपिक है, लेकिन इसमें दिक्कत क्या है, सबसे मेजर इशू क्या है बच्चों को, सबसे ज्यादा मेजर इशू कहाँ आता है कि यार बफर के क्वेश्चन में, कि यार पहचान में ही नहीं आता है कि ये बफर का क्वेश्चन है या नहीं है। अब यार मुझे ये बात आप बताओ कि अगर यार आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि यार इसमें बफर, ये बफर बन रहा है या नहीं बन रहा है, तो आप फॉर्मूला कैसे लगाओगे यार।
फॉर्मूला आने वाला है अभी। तो सबसे पहला काम हम लोगों को क्या सीखना है कि हमें ये पता होना चाहिए, ये हमें पता चल जाना चाहिए क्वेश्चन देख के कि हाँ यार ये बफर सॉल्यूशन बन रहा है, तो मुझे बफर के कॉन्सेप्ट्स लगाने हैं। तो हमको यही सीखना है, क्या है heading, how to identify acidic buffer, कि भैया पहचानना तो सीख लें, पहचानना तो सीख लेंगे एसिडिक बफर कैसे हम लोग पता लगाएंगे। तो सबसे पहला है यार ये कि सॉल्यूशन, ये तो सबसे पहला तो बहुत आसान है, दिस इज वेरी बेसिक। क्या है? Solution containing weak acid and its salt with strong base. मतलब जैसे अगर यार कहीं पे क्वेश्चन में लिखा है कि C H three C O H है plus C H three C O O N A है, तो यार हमें पता है ना ये क्या है, वीक एसिड है, ये क्या है, सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस है। तो ऑब्वियसली इन दोनों का कॉम्बिनेशन कैसे बिहेव करेगा, as acidic buffer, as acidic buffer. सही बात है, ये तो बहुत आसान है यार। क्वेश्चन में अगर वीक एसिड दिख गया और उसी का ही सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस दिख गया तो सीधा सीधा एसिडिक बफर आ गया। लेकिन कई बार ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आते हैं, कई बार हमको पहचानना पड़ेगा कि यार ये देखो बफर बन रहा है, ये देखो एसिडिक बफर बन रहा है, कैसे। सेकेंड पार्ट वही है, सेकेंड पार्ट है solution containing weak acid and strong base where strong base is limiting reagent. Strong base is limiting reagent मतलब सपोज करो यार आपको दे रखा है C H three C O H है एंड सपोज करो एन ए ओ एच है, इन दोनों का सॉल्यूशन दे रखा है आपको, इन दोनों का सॉल्यूशन दे रखा है, ठीक है। ये रिएक्ट करेगा तो क्या बनाएगा, C H three C O O N A plus H two O, ये बनेगा। बिल्कुल मैं समझा रहा हूं आपको, टिपिकल केस बताने जा रहा हूं। सपोज करो इसका इनिशियली, इसका इनिशियली आप लोगों को इसके दे रखे हैं दो मोल, इसका दे रखा है एक मोल। तो देखो एक एसिड है एक बेस है, तो ऑब्वियसली इन दोनों के बीच में क्या होगी, रिएक्शन होगी, क्या बनेगा, सॉल्ट एंड वाटर। रिएक्शन मैंने लिख दी है, लेकिन रिएक्शन किस तरीके से होगी बहुत ध्यान से देखो। इसका अगर एक मोल है NaOH का, तो C H three C O H का भी कितना मोल लगेगा, एक मोल लगेगा। अगर इसका एक मोल है तो C H three C O H का कितना मोल लगेगा, एक मोल। लेकिन लेके कितने आए हो आप, लेके कितने आए हो C H three C O H के, दो मोल, तो ज्यादा अमाउंट में लेके आए हो आप, तो आप NaOH कम अमाउंट में लेके आए हो, हाँ, तो NaOH क्या है, लिमिटिंग रिएजेंट। तो जब रिएक्शन खत्म होएगी बच्चा तो लिमिटिंग रिएजेंट तो खत्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। और इसके एक मोल के लिए, NaOH के लिए एक मोल के लिए आपको C H three C O H के कितने मोल चाहिए थे, एक, आप लेके कितने आए हो, दो मोल, तो बचेगा कितना, टू माइनस वन, कितना मोल, वन मोल लेफ्ट हो गया इसका, बच गया ना, वन मोल बच गया। अच्छा अब यार अगर एक मोल NaOH का कंज्यूम हो रहा है तो आपका जो सॉल्ट है वो कितना मोल बन रहा है, एक मोल।
तो अगर ये जो एक मोल है ये कंज्यूम हो गया तो सॉल्ट भी तो कुछ बनेगा, कितना बनेगा, एक मोल बनेगा। अब अगर हम ध्यान से देखें तो आपका ये बफर बन चुका है। क्यों? बफर क्या होता था, एसिडिक बफर क्या होता था, वीक एसिड होना चाहिए and it's salt with strong base होना चाहिए। तो देखो वीक एसिड बच रहा है एक मोल, हाँ, उसी का ही सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग बेस ये भी बन चुका है सॉल्यूशन में, हाँ। तो अब ये जो कॉम्बिनेशन आ गया तो ये तो एसिडिक बफर का कॉम्बिनेशन है ना, ये कॉम्बिनेशन तो मेरे शेरों एसिडिक बफर का है ना। तो ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यार जो आपने स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्शन करा रहे थे वो आप यार कम अमाउंट में लेके आए, लिमिटिंग रिएजेंट हुआ तो वो तो खत्म हो गया, खत-, वो तो खत्म हो गया और उसके चक्कर में सॉल्ट भी बन गया। तो सॉल्ट और जो वीक एसिड बच गया था उन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपका एसिडिक बफर बन गया। तो ऐसे टाइप के जो क्वेश्चंस आएंगे, अभी लेके आया हूं मैं क्वेश्चंस भी, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस में यार हमको देखना पड़ता है कि भैया पहचानो पहले कि यार ये जो बफर बन रहा है ये एसिडिक बफर है, कौन सा बफर है, ये हमको देखना पड़ेगा कि यार बफर है भी या नहीं है। अगर हमें पता ही नहीं चलेगा कि यार ये बफर बन रहा है या नहीं बन रहा है तो हम यार उसका फॉर्मूला कैसे लगाएंगे, उसके कॉन्सेप्ट कैसे लगाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात ही ये हो जाती है कि हम लोग पहचानें कि ये देखो ये बफर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ऐसे पहचानना है यार, ये तो या तो ये डायरेक्ट दे दे कि weak acid and it's salt with strong base, नहीं तो अगर स्ट्रॉन्ग बेस दे रखा है तो आपको वो लिमिटिंग रिएजेंट होना चाहिए, है ना। क्वेश्चन कराऊंगा और चीज़ें क्लियर होंगी, बहुत बढ़िया से क्लियर हो जाएंगी। चलो अब देखो, अब इसका जैसे मैं फॉर्मूले की बात करूं, जैसे फॉर्मूले की बात करूं आपका जैसे C S three C O S था, है ना, ये कैसे टूट रहा था, C S three C O O minus plus H plus की तरह, और जो आपका सॉल्ट था ये कैसे टूट रहा था, C S three C O O minus plus N A plus की तरह, करेक्ट। अच्छा इसका ये क्या है, ये कौन है आपका C S three C O H, weak acid है तो जरूर इसका के ए आपको दे रखा होगा, कांस्टेंट दे रखा होगा इसका। तो अगर मैं इसका के ए लिखना चाहूं तो वह कैसे लिखूंगा, प्रोडक्ट की कॉन्सेंट्रेशन अपॉन, अपॉन रिएक्टेंट की कॉन्सेंट्रेशन, सही बात है, ऐसे ही लिखूंगा, ऐसे ही लिखूंगा। मुझे यार इसकी पीएच निकालनी है, मुझे इसकी पीएच निकालनी है, तो मैंने यार H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन एक तरफ लिखी और बाकी सारी चीजें एक तरफ लिख रहा हूं। क्या बनेगा ये, K A into C H three C O O H upon C H three C O O minus, सही है, सही है ना मेरे शेरों, सही है ना। ये क्या है, ये तो आपका क्या है, एसिड है, ये तो क्या है आपका एसिड है। C S three C O O minus, क्या मैं इसको ये लिख सकता हूं कि it is anion of salt, देखो यार C S three C O N ये था ना सॉल्ट आपका, तो इसका अनायन कौन सा है, C S three C O minus है ना, तो C S three C O minus को मैं क्या लिख सकता हूँ, अनायन ऑफ सॉल्ट लिख सकता हूँ। ये क्या है, ये आपकी H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन। मुझे पीएच निकालना है तो क्या करूँ, माइनस लॉग ले लूँ दोनों तरफ, तो जो पीएच आता है, अब मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लिख रहा हूँ, आप चाहो तो यार इसको थोड़ा सा सॉल्विंग कर लोगे तो आंसर आ जाएगा आपके पास। मैं डायरेक्ट पीएच का फॉर्मूला लिख रहा हूँ, it is what P K A plus log of numerator में आता है anion of salt, anion of salt की कॉन्सेंट्रेशन लिखनी है, अपॉन डिनोमिनेटर में आता है एसिड की कॉन्सेंट्रेशन, एसिड की कॉन्सेंट्रेशन। ठीक है, ये आपका फॉर्मूला है। देखना यार इतना बड़ा ब्लंडर हो सकता है ना इस फॉर्मूले को यूज करने में, बहुत ध्यान से मैं भी क्वेश्चन कराऊंगा उसमें क्लियर होंगी। जो न्यूमरेटर में है चीजें वो क्या है, अनायन है सॉल्ट का, सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन नहीं लिख रहे हैं, किसकी लिख रहे हैं, अनायन ऑफ सॉल्ट की, C S three C O minus की कॉन्सेंट्रेशन लिख रहे हैं हम लोग। ठीक है, चे-, चेंज हो सकती है सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन और उसके अनायन की कॉन्सेंट्रेशन अलग-अलग हो सकती है। कैसे कराता हूँ, क्वेश्चन में कराता हूँ ना, देखिएगा अभी आप लोग सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ये तो ये पीएच का ये फॉर्मूला हो गया, एसिडिक बफर के लिए हमको ये पीएच का फॉर्मूला लगाना है। ठीक है, और एसिडिक बफर है या नहीं है वो कैसे पता चलेगा, ये दो जो मैंने तरीके बताए हैं। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। चलो क्वेश्चन करें, चलो क्वेश्चन करते हैं। आराम से वीडियो को पॉज करना है, आराम से वीडियो को पॉज करना है, फिर देखना है, क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, और अगर गलती हो रही है तो ये समझना है कि यार हम कहाँ गलती कर रहे हैं, सीखना है हमको। It is a learning process. ये मत समझो कि यार पहले दिन में हम लोग चैंपियन बन जाएंगे, पहले दिन में हम लोग खिलाड़ी बन जाएंगे, ऐसा नहीं होता है, है ना। आप लोग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हो, हाँ, कुछ ना कुछ यार कभी आपने नहीं बजाया हो तो यार आपके दोस्त को आता होगा, है ना। सपोज करो आपको गिटार सीखना है, तो ऐसा होता है कि यार कि पहले दिन ही गए, पहले दिन ही गए और मस्त गिटार में डी डी एल जे की थीम सॉन्ग बजा रहे हैं, ऐसा होता है क्या? नहीं ना, ऐसा नहीं होता है। पहले प्रैक्टिस चलती है, छः छः महीने तक तो भैया हवा नहीं चल, हवा नहीं लगती है कि ये चल क्या रहा है, गिटार में कुछ आवाज़ ही नहीं आ रही है। ठीक है, तो ऐसे धीरे धीरे it is, it is all a learning process. आपको यार किसी गेम को मास्टरी करना है, आपको फुटबॉल में मास्टरी करना है, तो पहले, पहले ही, आ, दिन में क्या किक मारोगे तो क्या गोल में चले जाएगा क्या? नहीं, है ना। धीरे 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 प्रैक्टिस होती है। सेम इज विद स्टडी। पर लेकिन होता क्या है, आ, जैसे यार आप लोगों से क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते हैं, आप लोग यार थक हार जाते हो, आप लोग छोड़ देते हो कि यार नहीं आ रही है तो मेरे से हो ही नहीं रहा है। नहीं, लगे रहो। गिटार बजाना नहीं आ रहा तो क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते रहते हैं, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। ऐसे क्वेश्चन नहीं हो रहे तो लगे रह रहे हैं, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। आज नहीं होंगे तो कोई बात नहीं यार, हफ्ते भर बाद और ज़्यादा होने लगेंगे, और नेक्स्ट वीक और ज़्यादा होने लगेंगे, धीरे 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 हम चैंपियन बन जाएंगे। यही प्रोसेस है। एक दिन में यार कोई भी चैंपियन नहीं बना है।
चलो अब इसी बात पे क्वेश्चन कर डालो। कैलकुलेट पीएच ऑफ सॉल्यूशन, क्या दे रखा है, C H three C O H है, कितना है 0.1 मोलर, के ए बी इसका दे रखा है ten to the power minus five, और C H three C O O N A है। पहली बात तो ये बताओ, क्या इतना समझ रहे हो आप कि ये एसिडिक बफर बन रहा है? हाँ, वीक एसिड है और उसका सॉल्ट है स्ट्रॉन्ग बेस के साथ, तो कौन सा है ये? एसिडिक बफर है, एसिडिक बफर है। तो ये तो यार पहला तरीका था कि यार जब हम देखते से ही पहचान लेंगे कि एसिडिक बफर है। फॉर्मूला लगाओ, pH equals to pKa plus log of anion of salt upon acid, दोनों की कॉन्सेंट्रेशन। सही बात है, सही बात है। के ए क्या है? Ten to the power minus five, तो पी के ए क्या आ जाएगा? 5 आ जाएगा, माइनस लॉग ऑफ के ए रहेगा ना, माइनस लॉग ऑफ के ए रहेगा ना ये, तो ये क्या आ जाएगा आपके पास? 5 आ जाएगा। पी के ए क्या आ गया? 5 आ गया, बहुत बढ़िया। Plus log of anion of salt. अब देखो यार सॉल्ट क्या था आपका? C H three C O O N A, ये टूटेगा तो कैसे टूटेगा? C H three C O O minus plus N A plus. इसका अगर 0.2 है तो इसका भी कितना होगा? 0.2, इसका भी कितना होगा? 0.2, क्योंकि स्टोशियोमेट्री क्या है? वन इज टू वन। यहाँ पे वन इज टू वन है स्टोशियोमेट्री, तो सॉल्ट और अनायन की कॉन्सेंट्रेशन क्या आ गई? सेम आ गई। कोई नहीं, आ गई तो आ गई, नेक्स्ट केस में नहीं आएगी तो वो भी हम सीखेंगे। Plus log of anion of salt की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है? 0.2, एसिड की कितनी दे रखी है देखो 0.1 दे रखी है, क्वेश्चन में दे रखा है 0.1, तो ये सीधा सीधा क्या आ गया? 5 प्लस लॉग टू। लॉग टू की वैल्यू क्या चल रही है मार्केट में? लॉग टू की वैल्यू कितनी चल रही है? 0.3, तो आंसर क्या आ गया? 5.3। पीएच क्या आ गई? 5.3। समझ गए? क्या देखा हमने पहले यार कि यार ये एसिडिक बफर बन रहा है, एसिडिक बफर बन रहा है, फिर मैंने उसका फॉर्मूला लिख दिया, फिर मेरे को अनायन ऑफ सॉल्ट निकालना था तो उसके लिए मैंने सॉल्ट को तोड़ के देखा और देखा कि अनायन ऑफ सॉल्ट की कितनी कॉन्सेंट्रेशन आ रही है, 0.2। चलो बहुत बढ़िया है ना। काश यार आसान होते इतने सारे क्वेश्चन, मतलब सारे के सारे जो क्वेश्चन हैं ऐसे ही आसान होते, है ना। नहीं ना, अलग अलग टाइप के वैरायटी के क्वेश्चन हम देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये करो यार, करो। अब यहाँ पे कुछ और सीखेंगे, है ना। जितनी गलतियां करनी है ना, जितनी गलतियां करनी है वो इन वीडियोस में जो क्वेश्चंस हैं या जो हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं वहाँ पे कर लो, लेकिन एग्जाम में मेरे को किसी से भी गलती नहीं चाहिए। एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ गया तो ये मत बोलना कि भैया गलत हो गया, तो एक्सेप्ट नहीं करा जाएगा। जितनी गलतियां करनी है अभी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। It is a learning process. क्या बोल रहा है? Calculate pH of solution Obtained by mixing 200 ml of 0.1 molar HCOH and 50 ml of uh, 0.1 molar calcium hydroxide. तो क्या करो, पहले रिएक्शन कराओ, किसकी, formic acid and calcium hydroxide की। क्या होगा, क्या होगी रिएक्शन, बैलेंस भी करनी है हमको। क्या बनेगा ये देखो, HCOO या calcium HCOO whole twice ये बनेगा, और आपका बनेगा H2O। कितने मॉलिक्यूल्स बनेंगे इसके, दो मॉलिक्यूल बनेंगे। देखो रिएक्शन मैंने बैलेंस कर ली है, रिएक्शन मैंने क्या कर लिया, बैलेंस कर लिया। ये रिएक्शन आपको दे भी हो सकती है, नहीं भी दे भी हो सकती, कोई दिक्कत नहीं। मेरे को वॉल्यूम दे रखी है और मेरे को मोलैरिटी दे रखी है। क्या मैं वॉल्यूम और मोलैरिटी को मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास मोल्स आ जाएंगे? ये हमने मोल कॉन्सेप्ट में सीखा है। तो 20 इंटू ज़ीरो पॉइंट वन करो, तो 20 इंटू ज़ीरो पॉइंट वन ये कितना आ रहा है, twenty, sorry two hundred into zero point one करो, क्या आ रहा है 20। लेकिन क्या आएंगे ये मिली मोल्स। मिली मोल्स क्यों है, क्योंकि वॉल्यूम किस में है, एम एल में है, तो मिली चलेगा, है ना। तो इसके कितने मोल्स आ गए आपके पास, 20 मिली मोल्स, सही है। अब जरा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को अगर मोल्स निकालने हैं तो 50 इंटू ज़ीरो पॉइंट वन करो, तो क्या आ रहा है ये 5 आ रहा है, 5 मिली मोल। रिएक्शन कराओ यार दोनों की। इनिशियली ये प्रेजेंट है, इनिशियली ये प्रेजेंट है, जब रिएक्शन होगी, फाइनल होगी, जब रिएक्शन खत्म हो जाएगी तो क्या होगा, देखो अगर एक मोल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का है तो कितने मोल फॉर्मिक एसिड के लग रहे हैं, 2 मोल। अगर 5 मिली मोल कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के तो फॉर्मिक एसिड के कितने लगेंगे, 10 मिली मोल। लेके कितने आए हो आप, 20 मिली मोल्स। तो क्या यहां पे 20 माइनस 10 विच इज 10 मिली मोल्स क्या हो जाएंगे, लेफ्ट हो जाएंगे। मेरे शेरो 5 मिली मोल्स कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के लिए आपको 10 चाहिए ना, डबल चाहिए ना, लेकिन आप 20 लेके आए हो तो 10 आपके फिर भी बच गए। ये क्या है आपका लिमिटिंग रिएजेंट, सही है। अब यार अगर इसका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का एक मोल कंज्यूम हो रहा है तो एक मोल बन रहा है इस सॉल्ट का, देखो यहाँ पे 1 है ना, तो अगर इसके 5 मिली मोल्स कंज्यूम हुए हैं तो इसके भी कितने मोल्स बनेंगे, 5 मिली मोल्स फॉर्म्ड। अब यार ये बताओ कि क्या ये बफर बन चुका है, क्या ये बफर बन चुका है? क्यों? क्योंकि आपका एक वीक एसिड फॉर्मिक एसिड बच गया है और उसका salt with strong base, calcium hydroxide क्या है, सॉल्ट सॉरी बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, तो उसका साथ जो सॉल्ट था वो बन चुका है। तो सॉल्यूशन में अब तो ये जो ब्लू गोले मैंने मार्क करे ये बचे हुए हैं ना, तो ऑब्वियसली ये क्या है, बफर है, एसिडिक बफर है, क्योंकि यार वीक एसिड बच रहा है, जो कि वीक एसिड बन बच रहा है। तो क्या फॉर्मूला था, pH equals to pKa plus log of Anion of salt upon acid. इस अनायन ऑफ सॉल्ट की जगह आप लोग यार किसी बुक में कॉन्जुगेट बेस भी देख सकते हो ना, एक ही बात है, एक ही बात है। मैं अनायन ऑफ सॉल्ट इसलिए बोलता हूँ ताकि यार आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए वो चीज़ें। अब देखना यहाँ पे, अब देखना सॉल्ट क्या था आपका, सॉल्ट था आपका C A H C O O whole twice. इसको जरा यार तोड़ना, इसको जरा तोड़ना, कैसे टूटेगा, कैल्शियम प्लस टू में प्लस दो H C O O minus बनेंगे। ये है आपका अनायन ऑफ सॉल्ट जो मैंने राइट साइड में लिखा है। इसके अगर पांच मिलीमोल थे, इसके अगर पांच मिलीमोल थे तो मैंने शुरू इसके कितने होंगे, दस मिलीमोल होंगे। इस बार गड़बड़ हो जाती अगर आप सिर्फ और सिर्फ सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन डाल देते ना ऊपर तो गड़बड़ हो जाती। आपको किसकी डालनी है, अनायन ऑफ सॉल्ट की, which is what double of salt. Salt के पांच मिलीमोल हैं तो उसके कितने होंगे, उसके कितने होंगे, दस मिलीमोल होंगे। ठीक है, तो देखो pH equals to P K, K A दे रखा है आपको ten to the power minus four, तो पी के ए क्या हो जाएगा four plus log of anion of salt कितना है दस, एसिड कितना है, कितना बच गया एसिड दस, लॉग टेन बाई टेन तो लॉग वन वैल्यू क्या आ गई जीरो, लॉग वन की वैल्यू जीरो, तो पीएच की वैल्यू सिंपली क्या आ गई आपकी फोर। ठीक है, अच्छा इसमें एक कंफ्यूजन क्या हो सकता है कि भैया आपने तो कॉन्सेंट्रेशन ली है फॉर्मूले में और आप डाल रहे हो मोल्स, तो इतना मतलब यार जो कॉन्सेंट्रेशन होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होती है, मोल्स के ना। वॉल्यूम तो दोनों में सेम है, तो वॉल्यूम तो बेसिकली क्या हो रही है, कैंसिल हो रही है, तो आप मोल्स का भी रेशियो ले सकते हो। समझने वाली बात क्या है, पहले यार देखो ध्यान से देखो, वापस अपन आ रहा हूँ। ये क्या था वीक एसिड, ये क्या था स्ट्रॉन्ग बेस। पहले मैंने रिएक्शन लिखी, फिर मैंने ये देखा कि यार मेरा वीक एसिड कितना बच रहा है और मेरा सॉल्ट कितना बन रहा है, तो मुझे पता चला कि यार ये तो एसिडिक बफर बन रहा है। सेकंड सेकंड पार्ट है ये जिसमें आपको डायरेक्ट नहीं दिखेगा कि एसिडिक बफर है, आपको पहचानना पड़ेगा। पहचान लिया, फिर मैंने ये फॉर्मूला लिखा और मैंने ये सॉल्ट को तोड़ के देखा। क्यों क्यों तोड़ के देखा था, क्योंकि मेरे को अनायन ऑफ सॉल्ट लेना है। इस बार अनायन ऑफ सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन डबल है सॉल्ट से। अगर डायरेक्ट अनायन लिख देते, यहाँ पे डायरेक्ट मान लो सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन डाल देते, पांच डाल देते, तो गड़बड़ हो जाती, आंसर गलत आ जाता। तो बच्चा ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं जो क्वेश्चन बनाने वाला जिसको पता है कि यार ये बच्चा यहाँ पे गलती करेगा, तो वो वैसे ही टाइप के क्वेश्चन बन रहे हैं, बार बार वही बन रहे हैं। लेकिन जो बच्चा हमसे पढ़ रहा है उसको ये पता है कि यार यहाँ पे गलती हो सकती है, तो यहाँ पे आप लोगों को अवेयर रहना है कि नहीं यार यहाँ पे गलती नहीं होने देनी है। क्लियर है? ठीक है। इस क्वेश्चन को, जो दोनों क्वेश्चन है, वापस से इस वीडियो के एंड में खुद हाथ से सॉल्व करके देखना, और अगर अटको कहीं पे तो फिर सॉल्यूशन देखिएगा इसके। ठीक है, चलिए तो यार एसिडिक बफर हम लोगों ने बहुत ढंग से बहुत अच्छे से समझ लिया है। अब जरा यार बेसिक बफर देखो, वापस से देखना, चीज़ें सारी रिवाइज हो जाएंगी।
रिवाइज हो जाएंगे। देखो क्या होता है basic buffer, solution containing weak base and its salt with strong acid. मतलब जैसे आपका NH4OH है, जैसे आपका NH4OH है प्लस इसी का ही सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग एसिड, जैसे मैं ले लूं NH4Cl, तो स्ट्रॉन्ग एसिड क्या ले लिया मैंने, HCl ले लिया, तो ये सॉल्ट आ गया। ये क्या है बच्चा, वीक बेस, ये क्या है, salt with strong acid, correct. तो ये जो कॉम्बिनेशन है, ये जो कॉम्बिनेशन है ये बफर की तरह काम करेगा। और कौन सा बफर, बेसिक बफर। कौन से बफर की तरह काम करेगा ये, बेसिक बफर की तरह काम करेगा। क्लियर हो रही हैं चीजें, आ रहा है समझ में, ठीक है। अब आप लोग बोलोगे कि अच्छा भैया ये बेसिक बफर की तरह काम तो करेगा, लेकिन इसका बफर एक्शन बताओ, बफर एक्शन बताओ। बिल्कुल बताएंगे यार। देखो जैसे NH4OH है तो ये टूटेगा तो कैसे टूटेगा, NH4 plus plus OH minus की तरह, वीक बेस है ना, तो देखो इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होएगा। और क्या है आपका NH4Cl, तो ये टूटेगा तो कैसे टूटेगा, NH4 plus plus Cl minus. Solution में ये प्रेजेंट है। ऐसा कुछ रिएक्शंस हो रही हैं एक डब्बे में। अब आपका काम क्या है, पीएच को चेंज करना। भैया पीएच चेंज करेंगे, एसिड डालेंगे, बेस डालेंगे, पीएच चेंज करके रहेंगे, आपका तो यही मोटो है। आपने क्या करा, इसमें एसिड डाला। क्या करा, एसिड डाला, मतलब बेसिकली क्या डाला, H प्लस आयन डाला। क्या डाला, H प्लस आयन डाला, ठीक है। अब देखो H प्लस को कंज्यूम करने के लिए दो हैं, कौन है, OH माइनस भी है और Cl माइनस भी है, तो दो रिएक्शन मैं लिख सकता हूं। कौन कौन सी लिख सकता हूं, देखो दो रिएक्शन लिख सकते हैं। क्या, H plus plus OH minus, ये या तो कन्वर्ट हो जाए आपका H2O में, एक ये रिएक्शन है। दूसरी रिएक्शन क्या हो सकती है, H plus plus Cl minus, ये किस में आ जाए, HCl में हो जाए। बताओ ये पहली रिएक्शन है, ये दूसरी रिएक्शन है, कौन सी रिएक्शन होएगी, फर्स्ट या दूसरी, कौन सी रिएक्शन होएगी? ये फर्स्ट रिएक्शन होगी, सेकंड रिएक्शन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि सेकंड रिएक्शन में कौन बन रहा है, HCl, मतलब H प्लस और Cl माइनस बन गया वापस। तो यार जो आपने सोचा था कि यार इस H प्लस को कंज्यूम करेंगे, वो तो वापस आ जा रहा है, जनरेट हो जा रहा है, तो पीएच चेंज हो जाएगी इससे। तो आपको तो क्या करना है, जो आपने एक्सटर्नली H प्लस भेजा है उसको खाना है। तो आप खाओगे कब आप, जब उसकी रिएक्शन कराओगे OH माइनस के साथ और एक ये एक वीक इलेक्ट्रोलाइट वाटर, वाटर एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, उसमें कन्वर्ट हो जाए, उसमें कन्वर्ट हो जाए तो आपका H प्लस कंज्यूम हो जाएगा।
दूसरा केस क्या हो सकता है? चलो भैया बेस डाल देते हैं, बेस से भी तो पीएच चेंज कर सकते हो। अब बेस डालोगे OH माइनस तो ये बोल रहा है NH4 प्लस है ना हमारे पास, क्या होगी रिएक्शन? NH4 प्लस OH माइनस को खा जाएगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? एक वीक इलेक्ट्रोलाइट में, एक वीक बेस में। सही है। अब ये बोल रहा है कि बस कंज्यूम कर ले हमने, जो आपने, आपकी जो उद्देश्य था कि हम चेंज करेंगे पीएच को OH माइनस आयन डाल के, हमने उसे नलिफाई कर दिया, हमने उसे ख़त्म कर दिया। तो ये इसका क्या है बेसिकली? बफर एक्शन। बफर भैया का एक्शन है ये, एक्शन हीरो हैं बफर भैया हमारे। ठीक है, चलो अच्छा, अब अगेन, अब अगेन यार ये सवाल आ जाता है कि चलो भैया बफर का एक्शन समझ गए, अब मेजर दिक्कत क्या आती है कि how to identify buffer, basic buffer को आइडेंटिफाई कैसे करें। तो पहला तो यार वही आसान है, solution containing weak base and its salt with strong acid, weak base and its salt with strong acid. तो ये कैसे काम करेगा? बेसिक बफर की तरह। कैसे काम करेगा? बेसिक बफर की तरह काम करेगा। सही है। दूसरा केस क्या हो सकता है? दूसरा केस हो सकता है solution of weak base and strong acid where strong acid is limiting reagent. Same same acidic buffer की तरह ही चल रहा है। कैसे? जैसे NH4OH है, ठीक है, इसकी रिएक्शन कराई अपने HCl के साथ, तो देखो क्या बनेगा, NH4Cl प्लस H2O बनेगा। अब अगेन सपोज करो इनिशियल, इनिशियली आप इसके दो मोल लेके आए, इसके कितने मोल लेके आए, एक मोल लेके आया। जब रिएक्शन खत्म होएगी, जब रिएक्शन का फाइनल पॉइंट आ जाएगा, तो इसके एक मोल के लिए इसके कितने मोल चाहिए, एक मोल। आप लेके भी कितने आए हो, इसके दो मोल ले आए हो, तो एक मोल बच जाएगा ना। तो टू, ये, ये कैसे बिहेव कर रहा है, लिमिटिंग रिएजेंट की तरह, कम अमाउंट में लेके आए हो आप HCl को, तो टू माइनस वन, इसके कितने मोल बच गए, एक mole left, one mole left. अच्छा, अगर आपने इसका एक मोल HCl का एक मोल कंज्यूम हो रहा है, तो NH4Cl का कितना बनेगा, एक मोल। तो यहां पे NH4Cl का भी एक मोल फॉर्म हो गया। अब देखो कॉम्बिनेशन को, सेम एसिडिक बफर की तरह ही जा रहा है। अब आपका देखो, जो आपका ये वीक बेस है बच गया, एक मोल बच गया, और आपका जो सॉल्ट है स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ ये एक मोल बन गया। तो ये क्या है, ये कॉम्बिनेशन क्या है, बेसिक बफर है ये।
देखो अब सॉल्यूशन में केवल क्या प्रेजेंट है, वीक बेस प्रेजेंट है और उसका salt with strong acid present है, तो ये डेडली कॉम्बिनेशन तो किसका होता है, बेसिक बफर का ही तो होता है, ठीक है। अगेन क्वेश्चन करवाऊंगा, वहां पे और भी ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी। चलो अब क्या करें, अब फॉर्मूला डिराइव करें। जैसे आपका बेसिक बफर क्या था, एन एच फोर ओ एच। बहुत डिटेल में यार आप लोगों को एक एक चीज़ कराई जा रही है, बस ध्यान से सीखते जाओ, सही है। और N H four C L, ये तो यह सॉल्ट है, सॉल्ट में तो इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश नहीं होता है, करेक्ट। अगर ये आपका एक वीक बेस है N H four O H, तो क्या इसका के बी प्रेजेंट रहेगा? बिल्कुल। इसका ज़रा के बी लिखो, क्या कैसे लिखोगे, N H four plus into O H minus upon N H four O H, ठीक है। मेरे को निकालनी है इस बार पी ओ एच। जब एसिडिक बफर था तो मैंने क्या निकाली थी, पी एच। जब बेसिक बफर है तो मैं क्या निकालूंगा, पी ओ एच। तो अगर पी ओ एच निकालनी है मुझे तो ओ एच माइनस की कॉन्सेंट्रेशन एक तरफ लिखी, बाकी सारी कॉन्सेंट्रेशन एक तरफ लिखी, अपॉन एन एच फोर प्लस, सही है। अब क्या करो, माइनस लॉग दोनों तरफ ले लो, माइनस लॉग दोनों तरफ ले लो, तो फॉर्मूला क्या बनता है इसका, पी ओ एच। उधर क्या आया था लेफ्ट साइड पी एच, यहां क्या आ रहा है P O H equals to P K B plus log of, अच्छा देखो ये क्या है आपका एन एच फोर ओ एच क्या है आपका बेस, एन एच फोर प्लस क्या है यार, एन एच फोर प्लस है आपका कटायन ऑफ सॉल्ट। देखो एन एच फोर सी एल था तो एन एच फोर प्लस क्या है, कटायन है ना, एन एच फोर प्लस क्या है, कटायन है, किसका, सॉल्ट का। तो आपका जो फॉर्मूला बन रहा है वो ऊपर न्यूमरेटर में आ रहा है कटायन ऑफ सॉल्ट, उधर क्या आया था अनायन ऑफ सॉल्ट, यहां क्या आ रहा है cation of salt upon base का कॉन्सेंट्रेशन। एक बात ध्यान रखनी है कि इससे क्या निकला है हमारा पी ओ एच, पी एच नहीं निकला है, क्या निकला है पी ओ एच। अगर आपसे पी एच पूछ ले तो हमें पता है एट 298 केल्विन पीएच प्लस पीओएच क्या होता है 14 के बराबर। तो अगर आपसे पीएच पूछ ले तो क्या करोगे, 14 में से माइनस कर देना पीओएच को, करेक्ट। लेकिन कब वैलिड है, 298 केल्विन पे। इस पे तो यार बहुत ज़्यादा डिटेल में हम बात कर चुके हैं, सही है। तो बेसिक बफर है तो क्या निकलेगा, पीओएच निकलेगा, PKB plus log of cation of salt upon base. अब क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चलो भैया क्वेश्चन से समझा दो यार, बिल्कुल। अब क्वेश्चन ही क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन समझो। चलो देखो, करिए क्वेश्चन, करिए क्या बोल रहा है ये। NH4OH है, ठीक है, ये क्या है, एक वीक बेस है, इसका 0.1 मोलर है और इसका Kb दे रखा है ten to the power minus five, और ये क्या है NH4 whole twice SO4, इसका दे रखा है 0.2 मोलर। पहले बात तो ये बताओ, क्या आपको ये बेसिक बफर दिख रहा है क्या? पहले तो पहचानो यार। अब बोलोगे हाँ भैया बेसिक बफर ही तो पढ़ रहे हैं, तो ऑब्वियसली उसी का ही क्वेश्चन होगा। ऐसे नहीं यार, पहचानो इसे, ये बेसिक बफर बन रहा है या नहीं बन रहा है। NH4OH क्या है, वीक बेस है, और NH4 whole twice SO4 ये क्या है, salt with strong acid. Strong acid कौन सा है, H2SO4, सही है। तो ये क्या बन रहा है आपका, बेसिक बफर, सही है। फॉर्मूला लगाओ, pOH equals to pKb plus log of, numerator में क्या था, cation of salt upon base, सही है, इनकी कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है। pKb देखो, केबी क्या दे रखा है, ten to the power minus five, तो pKb क्या हो जाएगा, पांच प्लस कटायन ऑफ सॉल्ट निकालें तो सॉल्ट क्या है आपका, सॉल्ट क्या है आपका, NH4 whole twice SO4 है। ये टूटेगा तो कैसे टूटेगा, two NH4 plus plus SO4 two minus में। इसका अगर 0.2 है तो NH4 plus यही तो है कटायन, इसका कितना होगा, टू इंटू जीरो पॉइंट टू, तो कितना आएगा, 0.4। तो कटायन ऑफ सॉल्ट कितना है, 0.4, बेस कितना है, बेस कितना है आपका 0.1, 0.1, ठीक है। तो ये क्या आ रहा है, पांच प्लस लॉग फोर, लॉग फोर को क्या लिख दो, टू लॉग टू लिख दो, मतलब ये लॉग फोर है ना, तो इसको क्या लिखो, पांच प्लस लॉग टू का स्क्वायर लिख दो। ये टू क्या आ जाएगा, आगे आ जाएगा, तो ये क्या बन रहा है, five plus two log two, log two की वैल्यू कितनी, 0.3, तो two into zero point three zero point six, तो पी ओ एच क्या आ रहा है, 5.6। अब देखना यार, कुछ बच्चे होंगे एक्साइटेड बच्चे, उनको मैं बोलता हूँ एक्साइटेड बच्चे, जैसे 5.6 भी ऑप्शन में होगा। अब यार आपको आपको इतनी ज़्यादा खुशी हो जाएगी कि बफर का क्वेश्चन कर लिया मैंने, अरे बाप रे इस बार तो फोड़ दूंगा मैं, हैं, इस बार तो एकदम हाँ अपना ही सिलेक्शन है, तो <laughs> उसमें 5.6 भी रहेगा ऑप्शन में, तो आप लोग फटाफट 5.6 टिक करके आगे बढ़ जाओगे, एक्साइटेड बच्चा आगे बढ़ जाएगा। लेकिन नहीं, शांत दिमाग और खोपड़ी चलानी है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, पीएच बताओ यार, टेम्परेचर नहीं दे रखा तो यार 298 केल्विन मान के चलो, 298 केल्विन मान के चलो। पीओएच कितना है, 5.6, तो पीएच कितना आएगा, 14 माइनस 5.6। ये करना मत भूलना, है ना, वरना यार पूरा सॉल्व करने के बाद भी आपके मार्क्स नहीं आएंगे। शांत दिमाग रखना is very very important in your competitive exams. ज़्यादा एक्टिव नहीं, ज़्यादा एकदम आंसर जैसे ही आ गया, कुछ भी आया और वो ऑप्शन में दिख गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि यार वो ही सही है। आपको हल्की फुल्की चीज़ें घुमाई जाती हैं, यहीं पे ही तो यार एक डिफरेंस क्रिएट होता है। किसी के यार 120, 130 रह जाते हैं केमिस्ट्री में और कोई यार 170, 175 तक, 180 तक चले जाता है। माइन्यूट डिफरेंसेस होते हैं। तो हम लोगों को ऐसे क्वेश्चन में थोड़ा सा अवेयर रह के, है ना, दिमाग खोल के हमको क्वेश्चन सॉल्व करना है। क्लियर है? चलो और कैसे यार क्वेश्चंस रहते हैं, चलो करो यार क्वेश्चन, करिए क्वेश्चन। चलो ये वाला क्वेश्चन मैं करता हूँ। जैसे देखो, buffering action of a mixture of this and this is maximum when the ratio of salt to acid is equal to, देखो यहाँ पे देखो, जैसे जो मैंने आपको आ, जो दो फॉर्मूले लिखवाए लिखवाए हैं, किसके लिखवाए हैं, जैसे एसिडिक बफर का क्या लिखवाया है, P K plus log of anion of salt. देखो यहाँ पे ये भी एक कॉन्सेप्ट ही है, ये भी चीज सीख लो, अपॉन एसिड, सही है, ये है। इसको यार बोला जाता है हेंडरसन इक्वेशन, इसी को ही बोला जाता है हेंडरसन इक्वेशन, हेंडरसन्स इक्वेशन, ठीक है। अब यार ये जो इक्वेशन है ये वैलिड कब होती है, ये जैसे मैंने बताया था आपको बफर की रेंज होती है कि यार इतने से इतने तक ही काम कर सकता है। तो यार ये वैलिड तब होती है जब आपका अनायन ऑफ सॉल्ट है और एसिड है, जो इसके कॉन्सेंट्रेशंस हैं, इनका जो रेशियो है वो यार या तो one by ten, one by ten के अंदर अंदर हो या फिर टेन ऐसे हो, इस इन दोनों के बीच में लाया करे ये ratio one by ten to ten, तो ही आपका यार ये पर्टिकुलर इक्वेशन आप लगा सकते हो, तो ही आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो। हालांकि यार हमारे जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो उसी के बीच में ही लाया करते हैं, हमको ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, हम ये डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, हम ये डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। अब यार देखो इसमें कैसे क्वेश्चन बनते हैं, जैसे आपको बफर की रेंज पता करनी है कि मिनिमम पीएच क्या हो सकती है, मैक्सिमम पीएच क्या हो सकती है। तो अगर आपको देखो, देखो अगर आपको मिनिमम एक बफर की यार मिनिमम पीएच कितनी हो सकती है, मैक्सिमम कितनी हो सकती है, मिनिमम पीएच डालनी है आपको, तो आप वैल्यू डालो वन बाय टेन। क्या डालो, वन बाय टेन। तो देखो कैसे निकलेगा, pH equals to P K A plus log of, इस रेशियो की जगह क्या डाल दो, वन बाय टेन। तो one by ten log one by ten आएगा माइनस वन। तो जो पीएच आ रही है वो कितनी आ रही है, P K A minus one, minimum pH. लेकिन अगर आपको मैक्सिमम पीएच निकालनी है तो इस रेशियो को आप क्या डालो, टेन डालो। इस रेशियो को क्या डालो आप, टेन डालो। तो पीएच क्या आएगा, P K A plus log of, इस रेशियो की वैल्यू क्या हो गई, टेन हो गई, लॉग टेन की वैल्यू क्या चल रही है, वन, तो पीएच क्या आ रहा है, पी के ए प्लस वन। ठीक है, तो बेसिकली ये जो पी के ए माइनस वन है ये है आपकी मिनिमम पीएच, और पी के ए प्लस वन ये है आपकी मैक्सिमम पीएच, करेक्ट। अब देखो यार क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, buffering action of a mixture of C H three C O H and C H three C O N A, ये क्या है आपका एसिडिक बफर, इज मैक्सिमम कब रहेगी? मैक्सिमम तब रहती है जैसे मैक्स बफरिंग एक्शन, जो यार मैक्सिमम बफरिंग एक्शन कब होता है, जब आपका अनायन ऑफ सॉल्ट इसकी कॉन्सेंट्रेशन अपॉन एसिड की जो कॉन्सेंट्रेशन है इनका रेशियो क्या होता है, वन होता है। जब ये रेशियो वन हो जाता है तो यार आपका ये आ, जो बफर है वो परफेक्ट बेस्ट एक्ट तब करता है जब ये रेशियो वन हो जाता है। और जैसे ये रेशियो वन हो जाएगा, ये रेशियो वन हो जाएगा तो लॉग वन की वैल्यू क्या आएगी, जीरो, तो पीएच किसके बराबर आ जाएगी, पी के ए के बराबर। ठीक है, तो सीधे सीधे बात है, when the ratio of salt to acid is what, one, जब वन रहेगा तो बेस्ट रहता है। मिनिमम करने के लिए रेशियो क्या रखो, वन बाय टेन, मैक्सिमम करने के लिए रेशियो क्या रखो, टेन, और बेस्ट करने के लिए रेशियो क्या रखो, वन। क्लियर है? सेम ये जैसे मैंने जो चीज आपको एसिडिक बफर के लिए समझाई है, है ना, वही चीज बेसिक बफर के लिए भी वैलिड होएगी, सेम चीज, सेम चीज वैलिड होएगी, दोनों में ही, दोनों ही हेंडरसन्स इक्वेशंस हैं। ठीक है, चलो और देखो यार और कैसे क्वेश्चन आते हैं। ये वाला क्वेश्चन देखो, है ना, बहुत सारे अलग अलग तरीके के क्वेश्चन आते हैं यार। When 1 ml of dilute as HCl acid is added to 100 ml of a buffer solution of a pH 4, the pH of the solution becomes। या सीधा सीधा यार खुद ही बोल रहे हो कि बफर सॉल्यूशन है, मतलब रेजिस्ट करेगा चेंज इन पीएच को, और आपने डाला भी बहुत कम क्वांटिटी है, एक एम एल ही डाला है, तो obviously it does not change ना। बफर सॉल्यूशन का मतलब ही क्या है कि ऐसा सॉल्यूशन जो पीएच चेंज नहीं होने देता है, तो नहीं होने दे रहा ना यार ये, आपने एक एम एल एच सी एल डाला तो वो बोल रहा है कि नहीं होने देंगे, तो डज नॉट चेंज, सही है। ठीक है, तो देखो यार कई बार ऐसे इतने आसान क्वेश्चन भी आ जाते हैं, इतने आसान क्वेश्चन भी आ जाते हैं हमारे। देखो which of the following solution does not, जैसे नॉट दिख जाए ना क्वेश्चन पेपर में तो इसको अंडरलाइन कर लिया करो, does not act as buffer. देखो यार ट्राई करो, कौन बफर की तरह एक्ट नहीं कर सकता है, कौन बफर की तरह एक्ट नहीं कर सकता है। देखो यार H three P O four, यहाँ पे कितने एसिडिक हाइड्रोजन होते हैं? तीन। तो अगर एक एसिडिक हाइड्रोजन गया तो ये बच गया, ऐसे बन जाएगा। तो ऑब्वियसली ये कैसे बफर की तरह एक्ट करेगा ना ये, और जैसे बफर के लिए बेसिकली क्या चाहिए होता है, ये आपका क्या हो गया, वीक एसिड की तरह काम करेगा, और इसका ये कॉन्जुगेट पार्ट लिया करो, ये ये देखो ये काम करेगा, बिल्कुल काम करेगा यार। इसमें अगर आप ध्यान से देखो, जैसे सेकंड ऑप्शन देखो, जैसे क्या है एच टू सी ओ थ्री एक वीक एसिड है, कितने आपके एसिडिक हाइड्रोजन होते हैं इसमें? दो एसिडिक हाइड्रोजन है इसमें, दो एसिडिक हाइड्रोजन। तो अगर एक एसिडिक हाइड्रोजन गया तो उसकी जगह क्या आ जाएगा, Na आ जाएगा, एच सी ओ थ्री। तो अगेन ये भी काम करेगा, ये भी काम करेगा। लेकिन थर्ड ऑप्शन देखो, थर्ड ऑप्शन देखो, ये क्या है, N H four C L है, ये क्या है, एच सी एल डाल दिया यार। एच सी एल क्या है, एक स्ट्रॉन्ग एसिड। भैया स्ट्रॉन्ग एसिड या फिर स्ट्रॉन्ग बेस का कोई भी काम नहीं है बफर सॉल्यूशन में। वीक एसिड या फिर वीक बेस होना चाहिए और उनके सॉल्ट होने चाहिए। तो ये तो यार स्ट्रॉन्ग एसिड है तो गड़बड़ है, बफर की तरह काम नहीं करेगा। आंसर हो गया, नॉट पूछा था ना, तो जहां पे भी आपको स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस दिख गया तो सीधा सीधा बफर की तरह काम नहीं करेगा। हालांकि अगर न्यूमेरिकल्स में आता है तो फिर हम वो लिमिटिंग रिएजेंट का केस देखते हैं, वो अलग बात है, ठीक है, वो तो मैंने आपको क्वेश्चंस कराई हैं प्रैक्टिस। और देखो चलो, अब buffer solution can be prepared from, कैसे बफर सॉल्यूशन प्रिपेयर करा जा सकता है, कैसे करा जा सकता है, सोचो, सोचिए सोचिए सोचिए। ये टू है, ये थ्री है, है ना, ये थोड़ा गड़बड़ हो जाती है पीपीटी में। क्या क्या बोल रहा है, बोल रहा है sodium acetate C H three C O O N A and acetic acid. तो ये तो है ना यार बफर, ये वीक एसिड है and it's salt with strong base, तो ऑब्वियसली ये क्या है, ये क्या है, एसिडिक बफर है, ये एसिडिक बफर है, ठीक है। तो यहाँ पे एसिडिक बफर बन सकता है। सेकंड ऑप्शन देखो, NaCl प्लस HCl, जहां पे भी एक स्ट्रॉन्ग एसिड दिख गया तो गड़बड़ है, नो बफर। स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस दिख गया तो बफर हो ही नहीं सकते हो, ये नहीं है, ठीक है। अच्छा और देखो ammonia NH3 plus its salt with strong acid, NH3 क्या है, एक वीक बेस है, तो NH4Cl बिल्कुल, ये क्या है मेरे शेरो, अमोनिया वीक बेस है, और NH4Cl क्या है, ये सॉल्ट विद स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो बिल्कुल यार ये भी बफर की तरह काम कर रहा है। कौन सा बफर है ये, बेसिक बफर, वीक बेस है ना, तो कौन सा बफर है ये, बेसिक बफर है, तो ऑब्वियसली ये भी हो गया। नेक्स्ट देखो अमोनिया NH3 और NaOH, अरे ये क्या कर रहे हो यार, दोनों बेस डाल दिया, अमोनिया भी बेस है, NaOH भी बेस है, और वैसे भी NaOH क्या है, एक स्ट्रॉन्ग बेस है, तो स्ट्रॉन्ग जहां पे भी आ गया वो तो गड़बड़ हो गई चीज, नहीं हो सकता। तो first and third are your answer. Clear है, आसान है ना। चलिए और देखो, चलो ये वाला करो। Buffer solution is prepared in which NH3 की कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है, NH4 प्लस की भी कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है, Kb भी हमें दे रखा है, पीएच बताइए, बेसिक बफर की याद आ रही है अमोनिया देखते से ही, pOH equals to pKb plus log of cation of salt, इसकी कॉन्सेंट्रेशन अपॉन बेस की कॉन्सेंट्रेशन, करेक्ट। देखो Kb कितना है आपका, Kb कितना है two into ten to the power minus five, तो PKB क्या होगा, अगेन वही ट्रिक लगा हो जो आपको मैंने पीएच में बताई थी, ट्रिक लगाया करो वो, ये माइनस साइन हटा दो इसका, पाँच माइनस कौन मल्टीप्लाई हो रहा है टू, तो माइनस लॉग टू, तो कितना आ जाएगा फोर पॉइंट सेवन। तो सीधी सीधी ये क्या आ गया four point seven plus log of cation of salt, cation की वैल्यू देखो कॉन्सेंट्रेशन कितनी दे रखी है जीरो पॉइंट टू, बेस की कितनी दे रखी है जीरो पॉइंट थ्री, तो क्या आएगा ये fourteen sorry four point seven plus log two by three, ये तो हटा दो ना डेसिमल तो हटा दो, log two by three log m upon n, तो log m minus log n, दोनों की वैल्यू पता है, लॉग टू कितना जीरो पॉइंट थ्री, लॉग थ्री कितना जीरो पॉइंट फोर सेवन, ये कितना आ जाएगा पीओएच। सवाल में क्या पूछा है, पीएच बताओ भैया, पीएच बताओ, पीओएच नहीं, क्या बताना है हमको पीएच, तो पीएच इज फोर्टीन माइनस पीओएच, है ना। ये गलती मत करके आना, है ना, मैं पहले ही वार्न कर रहा हूँ आप लोगों को, ये गलती मत करना कि बेसिक बफर निकालें तो क्या निकलती है हमारी पीओएच, लेकिन मेजरली सवाल में क्या पूछता है पीएच, तो ये गलती मत कर देना, ठीक है। <laughs> ठीक है, तो चलो यार इस वीडियो को यहीं रोकते हैं। अगेन इस पर्टिकुलर चैप्टर में भी मैं अलग-अलग वीडियो इसीलिए ही बना रहा हूँ कि जैसे आपका बफर सॉल्यूशन इस पर्टिकुलर वीडियो में हो गया, तो जिस बच्चे को बफर में डाउट है वो यही वीडियो देखे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सॉल्ट हाइड्रोलिसिस कंप्लीट करा दूंगा, तो जिसको सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में डाउट है वो बच्चा वही वीडियो देखे, है ना, ताकि यार आपके पास सेपरेट वीडियो रहेंगे। और जब आप रिविजन भी करने बैठोगे तो सपोज करो आप आयनिक इक्विलिब्रियम के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो और सपोज करो आपके यार बफर के क्वेश्चन नहीं हो रहे, तो केवल ये वीडियो आए, थोड़ा हाई स्पीड में हमने देख लिया, रिविजन कर लिया यार हमारा। तो यार ऐसे नहीं हो कि एक तीन घंटे की वीडियो में एक घंटा बीच में बफर पढ़ाया हुआ है, तो वो गड़बड़ हो जाती है, वो बच्चे को पता ही नहीं रहेगा कि यार कौन से वीडियो में क्या है। तो इसलिए मैं छोटे-छोटे वीडियो, इस पर्टिकुलर वीडियो, इस पर्टिकुलर चैप्टर के भी मैं छोटे-छोटे वीडियोस ही बना रहा हूँ। ऑलराइट, सो ऐसे ही यार जोर और शोर से पढ़ते रहो। Thank you very much for watching, keep studying, take care everyone, have a great great day, bye bye.